सर्जरी होने वाली थी वसे तो लेकिन वो नहीं हुई कि वो दवा से ही उनको अराम मिल गया था वो ठीक हो गया था सर्जी को दुआई देना चाहूंगे कि खुश रहे हैं वो बस जब तक हो सके हम लोग उनकी दवा ले सके स्वागत है आप सभी दर्शकों का हमारे स्खाज प्रोग्राम में और दर्शकों आप लोग सोच रहे होंगे इस वक्त मैं कहां मौजूद हूँ क्योंकि मैं ये अच्छा से जान सकती हूँ कि मेरे पीछे का जो बैक्ग्राउंड आपको लग रहा होगा ये तो किसी शौप का है जी हां मैं किसी शौप पे ही हूँ ये खेडा खुर्द में हम मौजूद है अपने पेशेंट के यहां दिली में गाओं पड़ता है और अनीता जी से मिलने हम पहुंचे हैं जानने के वो कैसे हकीम साहब से जुड़ी हूई है कौन-कौन से नुसके वह हकीम साहब के अपना मेरे दो बेटे हैं मेरे हास्बन है मेरी ससु मामी जी है और मेरे देवर है एक देवर है उनके दो बेटे हैं उनकी वाइफ है आप हाउस वाइफ है या वर्किंग वुमेन है वर्किंग जी क्या काम करती है आप मेरी शॉप है गार्मेंट्स की जी कॉस्मेटिक और गार्मे तो मैंने टीवी पे ब्रोग्राम देखा था सर का, फिर उसके बाद मैंने अपने बेटे के लिए बड़े बेटे के लिए तवा मंगाई थी सर से, कौन सी दवा, पीकेर, तो उसको मैंने एक साल तक कफी अच्छा उसको बहुत रिलीफ मिला है, अभी तक क्या दिकती बेटे क फिस्टुला की प्राब्रम थी, बच्छे के उमर? 21, तो अभी कैसे हैं वो ठीक हैं, बेटर हैं? अभी, मतलब लास्टे उनको सर्जरी होने वाली थी बसे तो, लेकिन वो नहीं होई, क्योंकि वो दवा से ही उनको आराम मिल गया था, वो ठीक हो गय थे, और कोई भी इस्त सर गोन बताते हैं, काला गोन, वो मैं अपने हस्बेन को दे रही हूँ, बेटे को भी दिया है, मैंने एस्केर दिया था, उसको बेक प्राब्लम थी, वो भी ठीक है, तो हकीम साब से जुड़के आपको क्या लगता है, कि एक सही ट्रीटमेंट आप फॉलो कर रही है, तभी कि कि मैंने बाकी जगह से मैंने बंग किया हूँ, कहीं से भी मैं टेटमेंट नहीं लेती हूँ, मैं सर के ही नुसके अपनाती हूँ, एक वो साथ चुरन बताते हैं, वो भी मैंने बनाया था, धर पी बनाया था, पिर वो भी मैंने हस्बेन को काफी दिया था, मैंने भी लि फिर वहां से कुछ दवाया मंगाई बेटे के लिए तो वहां की दवायों से बहुत फरक पड़ा बेटे को तो उन्होंने फिर अपने ले भी दवाय मंगाई तो इलाज इतना अच्छा लगा कि युनानी का कि हमें पसंद आने लग गया हम दूसरों को बताते थे कि युनानी यूज करो इसके side effect भी नहीं है और मैंने खुद भी गौन्सिय लिया मेरे गुटनों में दर्द था तो उसके बाद मेरे गुटनों में दर्द कम हुआ अभी है दर्द लेकिन कम होता जा रहा है मेरा दर्द पहले से और अब उमीद है कि मेरा दर्द फिलकुल चला जाएग बेटे को पाइल्स की दिक्कत थी, तो उनको भी वहां से दवाय मगाई मैडम ने, तो उनको ठीक हो गया था, तीन साल पहले ठीक हो गया था, लेकिन बच्चे मानते नहीं है तो भाहर की चीज़े खा लेते हैं, तो दुबारा ऐसी दिक्कत आई, तो मैंने भी यह बाहर की च हाई थी हमने हकीम साब से, तो उनको पीकेर को सचेस्ट किया था कि पीकेर को दो और इसका बिल्कु ठीक हो जाएंगे, वाइप को पैरलाइस की दिक्कत हो गई थी, तो उनके लिए भी अब दवाय मगाई है, जैतुन का सिर्का, जैतुन का सिर्का मगाया है, जो कि वो हमारे जो भी जितने भी इंसानियत होती है, जो वो अपना फर्ज निबा रहे हैं, कि वो सब को ठीक करें इस भारत देश में, इस दुनिया में, वो ठीक कर दें सब को बस उनकी यही सोच है, वो सब को ठीक करते रहें और सब उनको दुआ देते रहें, कि हकीम साब हमारे ल अब बेटा आपका ठीक है तो मैम जिस तरीके से हम देखते हैं कि लोग क्या युनानी और घरेलून उसके बहुत देर में जाके अपनाते हैं क्योंकि सबके मन में एक तो यह बहुत लंबे वक्त तक चलती है और बहुत दीरे-दीरे करके आराम पहुंचाती है तो आपको यह विश्वास कैसे हुआ जब आपने पहली बार प्रोग्राम देखा तो आपको यह कैसे लगा कि अब मुझे यह ट्रीटमेंट फॉलो करना चाहिए सर के बताने से ही मुझे यकीन हो गया था कि जिस तरीके से वह बताते हैं घर के ही घरेलून उसके बताते हैं वह कहते हैं कि सारी दवाईयां घर में ही मिल जाती है किचन में ही कहते हैं तो मैंने सबसे पहले उनके घरेलून उसके ही अपनाई थे उसके बाद से फिर मैंने दिक्कत होती है घरे लिए उसके हार कोई नहीं बनाते हैं, तो वा सर से मंगा लेते थे हम लोग, तो मेरे को अराम मिला है, मेरे बेटे को अराम मिला, कितने वक्त में आपको अराम लगना शुरू हुआ, जब आपके बेटे को ये परिशानी थी, आपने दवाई मंगवाई, तो वो वक्त कितना था, हफता बहर, 15 देन, 15-20 देन, उनको फाइदा मिला, तो हकीम साब अब ये इंट्रिव्यू आपका सुन रहे हैं, और आपकी, जैसा कि हमारे इंट्रिव्यू से पहले बात हुई थी, कभी आपकी उनसे बातचीत नहीं हो पाई है, तो आप उनको दूआ करना चाहूंगे, क्या कि मैं उनसे बहुत जादा हूं, खुश कि उतने अच्छी दवाईयां बताते हैं, और सबसे बड़ी बात है, वो घरे ले उनसे बताते हैं, जो नहीं अफॉर्ड कर सकते हैं, उनके लिए भी, और सर जी को दूआ ही देना चाहूंगे, कि सेहत मंद रहें, तो दर्श को ये हमारे साथ जुड़ी, अनीता जी, जो खेड़ा-कुर्द में रहती हैं, ये एक छोटा सा गाउं है, दिल्ली का, और जाना आप सभी ने कि वो कौन-कौन से नुसके हकीम साहब के अपनाती हैं, कैसे उनके जो बेटे हैं, वो भी ठीक हो होए हैं, तो ऐसे ही आप लोग भी सेहत मंद हो सकते हैं, लेकिन उसके लिए आपको करना क्या है, हमारे साथ जुड़े रहना है, तो आज की इस खास कारक्रम में बस इतना ही, मुझे दीजे, इजाजत, नमस्कार.